हाई दोस्तों एक निया अपडेट आ रहा है टू अपकमिंग बाइक्स को लेके जो की है 650 cc क्लासिक एंड दोस्तों शॉट्गन 350 cc सॉट्गन 350 cc फर्स ताइम स्पाई हुई है अलड़ी हमने फैमिली ट्री में देखा था कि इस ग्लासिक बेस एक बॉपर मॉडल आने वाला है वह हमको अब स्पाई हो चुका है उसके बारे में बहुत सारे बात करेंगे पहले हम बात करते हैं क्लासिक जो 650 cc लग रहा था अगर आप फरंट एसाइब देखेंगे लडी हैडलाइट को छोड़के तो पूरा पूरा आपको जो है सेम लगने वाला है दूर से टैंक साइज इसमें जो है अराम से 13.5 लिटर्स के आसपास देखने मिल रहा है सेम ही टैंक है जैसे क्लासिक में देखने मिल पर लग आप डूर से लगने वाली है जैसे क्लासिक के लिडियो में क्लेर किया था कि क्लासिक का सेल बहुत अच्छा है और वही अगर मॉडल आगर शूर्ट की सीसी में आएगा तो लोग बहुत जादा पसंद भी करेंगे तो यह तो बात हुई क्लासिक की दोस्तों बट अब बात करते हैं shotgun 350 की जो कि एक classic bobber model है और इसमें भी जो अगर आप tires देखेंगे खास तोर से तो आपको एक classic touch tire देख रहा होगा क्योंकि sidewall जो है white है spoke wheel के साथ में मिल रहा है दोस्तों split seat है, rear seat जो है जो है lift की हुई है and rear में जो mudguard है वो separate दिया हुआ है थोड़ा सा bobber type look जो है वो तो देखने हो मिल रहा है tail light अगर आप देखेंगे तो super meteor और ये tail light आपको देखने हो बिल रही होगी super meteor 650 वाला and indicators जो है वो LED दियो है instrumenter cluster सेम classic वाला है इसमें पर headlight जो मिलने वाली है वो LED मिलने वाली है तो ये भी बहुत अच्छा look जो है दे रहा है अगर handlebar और handlebar switches की बात की जा है तो सेम आपको meteor 350 वाला ही आपको जो है feel आएगा side में आपको आप देख रहा होगे panier लगा हुआ है तो इसके उस look जो है proper clear नहीं हो रहा बट मुझे लगता है कि इसमें twin shock absorber के जगा में यहाँ पे monoshock देना जाए था monoshock में look जो है बहुत ही अच्छा जो है और अच्छा आता अब वो 350 CC में refinement तो कुछ नहीं किया गया है सेम आपको engine जो है सेम मिलेगा अब बात कि दोनों मॉडल में ही आपको सेम कन्रेंशनल फोक ही मिल रहा है जो कि आपको classic में देखने हो मिलता है इसमें मुझे लगा था योजडी फोक होना चाहिए था वो योजडी फोक नहीं दिया अब क्या point of view जो मुझे बताइएगा अब भी भी मुझे लगता है कि थोड़ा सा रॉयल इंफुडी जो टैंक साइस जो है उसमें थोड़ा सा कमी रख रहा है 13.5 लीटर का टैंक है वो थोड़ा छोटा रहता है अटलिस 15 या 17 लीटर का टैंक जो है और आपका क्या point of view है दोनों ही मॉडल के लेके जरू मुझे कमें बताइएगा दोनों ही मॉडल बहुत ही सही लग रहे है अगर प्राइजिंग के बाद की जाए तो जो classic मॉडल है वो 2.80 तो 2.90 लाक्स के असपास कहा जा रहा है एक शोरूम प्राइज और जो सौर्जन 315cc मॉडल है वो 2.10 तो 2.20 लाक्स के असपास जो है एक्सपेक्टड प्राइस कहा जा रहा है यहीं ही 2024 का प्लान है अभी इसमें बहुत सारे टेस्टिंग वीडियो और इमेजेस जो हैं आपको इन फीचर देखने में मिलेगी अभी सिर्फ और सिर्फ एक रिवील टाइप का जो बोलते हैं मॉडल जिस पर टेस्टिंग हो रही है वैसा कोछ होगा हुआ है जो कि अन ओफिचल ही है तो जल्दी इसे बहुत सारे डिटलिंग जो है आने वाली है कमेंट शेक्षिन में अपना पॉइंट भी जरू लिखेगा बाई